दोस्तों, इस वीडियो में हम ICICI bank Amazon pay credit card के बारे में डिस्कशन करेंगे। ये एक ऐसा क्रेडिट कार्ड है जो आज की डेट में आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाएगा, यानी इस क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए आपको कोई भी पैसा बैंक को देने की जरूरत नहीं है। लेकिन इस क्रेडिट कार्ड के जो हम डिस्कशन करेंगे उसके साथ साथ मैं एक और क्रेडिट कार्ड भी लेके चलूंगा ताकि हम एक अच्छे से कंपेरिजन करते चलें। ऐसा ना हो कि भाई एक ही क्रेडिट कार्ड लेके चलेंगे तो ना वीडियो में मजा आएगा और ना ही आपको चीज़ें क्लियर होंगी कि भाई ये वाला क्रेडिट कार्ड बेटर है या इसकी कंपेरिजन में कि कोई दूसरा क्रेडिट कार्ड हमें लेना चाहिए। तो एक तरफ हम लेके चलेंगे आईसीआईसीआई बैंक का ये अपना अमेजोन वाला क्रेडिट कार्ड, ठीक है, Amazon Pay credit card, और दूसरी तरफ हम लेके चलेंगे एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड, ठीक है। हमारा जो मेन फोकस रहेगा वो रहेगा आईसीआईसीआई बैंक के Amazon credit card के ऊपर ही, लेकिन इसके जो फीचर्स है ना ये आपको पता होने चाहिए, तभी हम इस क्रेडिट कार्ड को अच्छे से समझ पाएंगे। अब यही दो क्रेडिट कार्ड्स मैंने क्यों लिए, क्योंकि आज की डेट में ये दो ऐसे क्रेडिट कार्ड हैं जो या तो आपको किसी के पास मिलेगा आईसीआईसीआई का Amazon credit card या फिर आपको मिलेगा एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड। यानी इन दोनों में से एक क्रेडिट कार्ड तो लगभग लगभग हर किसी के पास आपको मिल ही जाएगा। और इसके अलावा अगर कोई दूसरा, मान लो कोई दो क्रेडिट कार्ड रखना चाहता है, ठीक है, किसी के पास दो क्रेडिट कार्ड है, तो उसमें से दूसरा भले कोई भी दूसरा क्रेडिट कार्ड हो सकता है, लेकिन एक इन दोनों में से तो कोई ना कोई होगा ही होगा, क्योंकि इतने शानदार ये क्रेडिट कार्ड है, इन दोनों क्रेडिट कार्ड से बढ़िया दूसरा कोई क्रेडिट कार्ड है ही नहीं, आप ये मान के चलो, ठीक है जी। अब देखो, मोटी मोटी बात यह है, अगर मैं बिल्कुल ऊपर ऊपर से समझाऊं तो आईसीआईसीआई बैंक का जो Amazon credit card है जो इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं, ये बोलते हैं कि मैं आपको सीधा सीधा पाँच परसेंट का cashback दूंगा अगर आप कोई भी सामान खरीदते हो अमेजोन से, ठीक है जी। और फ्लिपकार्ट वाला जो क्रेडिट कार्ड है ये बोलता है कि मैं आपको सीधा सीधा पाँच परसेंट का cashback दूंगा अगर आप कोई भी सामान खरीदते हो या तो फ्लिपकार्ट से या फिर मिंत्रा से। ये ऐसा पहले एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट बोलता था, लेकिन अब हाल फिलहाल मिंत्रा से cashback पाँच परसेंट से घटा करके सिर्फ डेढ़ परसेंट कर दिया गया है। और फ्लिपकार्ट पे अगर आप कोई भी सामान अगर इस एक्सिस बैंक के क्रेडिट कार्ड से खरीदोगे तो आपको पांच परसेंट का cashback मिलेगा। लेकिन इसके अंदर भी दो चीजों में कटौती की गई है कि अगर आप फ्लाइट की बुकिंग या फिर होटल की बुकिंग करते हो तो इस केस में पांच परसेंट नहीं मिलेगा फ्लिपकार्ट से, इस केस में सिर्फ आपको डेढ़ परसेंट का cashback मिलेगा। अदरवाइज कुछ भी सामान खरीदो फ्लिपकार्ट से आपको पांच परसेंट का cashback मिलेगा, ठीक है जी। अब आप ध्यान से समझते चलना, फिर हम देखेंगे कौन सा वाला ज्यादा बेटर है, ठीक है। इसकी जो फीस है क्रेडिट कार्ड की वो है पांच सौ रुपये। दूसरी तरफ आईसीआईसीआई का जो ये Amazon credit card है इसकी जो फीस है ये लाइफ टाइम फ्री है, यानी एक तरह से ये बोलते हैं कि फ्री है ये क्रेडिट कार्ड। लेकिन यहाँ पे बात ये है कि अगर आप चौदह सौ एक सेकंड में एक बार कंफर्म कर लेता हूँ, फीस इसकी प्राइम की कितनी है, चौदह सौ निन्यानवे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको यही बता रहा हूँ, भले ही ये लाइफ टाइम फ्री है क्रेडिट कार्ड, लेकिन यही बता रहा हूँ कि अगर आप चौदह सौ निन्यानवे रुपये खर्च करोगे ना साल भर के, तभी ये वाला क्रेडिट कार्ड लेने का फायदा, अदरवाइज इस क्रेडिट कार्ड का कुछ खास फायदा नहीं है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, अब ये आपने समझ लिया, इसको एक बार साइड में रखते हैं। अब हम अपने आईसीआईसीआई बैंक के अमेजोन पे वाला जो क्रेडिट कार्ड है इसको समझना शुरू करते हैं, ठीक है। अब ये जो आईसीआईसीआई का Amazon Pay credit pay credit card है ये बोलते हैं कि पाँच परसेंट का cashback मिलेगा। अच्छा एक चीज़ और, एक चीज़ और, एक चीज़ और, यहाँ पे ये चीज़ भी ध्यान रखना कि जो सामान, मतलब अगर मैं तीन चीज़ें रखूँ ना, एक तरफ अमेज़ोन, ठीक है, अगर शॉपिंग के लिए, एक तरफ फ्लिपकार्ट और एक तरफ मिंत्रा, ठीक है, ये सबको पता है कि फ्लिपकार्ट मिंत्रा से फार बेटर है, ठीक है, और ऐसे ही Amazon far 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 better है फ्लिपकार्ट से, क्योंकि आप ये मान के चलो कि फ्लिपकार्ट पे जो सामान मिलता है ना वो सारा अमेज़ोन पे तो मिलता ही मिलता है, लेकिन पता नहीं कितने लाखों ऐसे प्रोडक्ट हैं जो सिर्फ अमेज़ोन पे मिलते हैं, फ्लिपकार्ट पे नहीं मिलते। तो ये चीज़ बहुत मतलब आप लेके चलना कि अमेज़ोन से बेटर इस टाइम कुछ भी नहीं है। मतलब अगर हम फ्लिपकार्ट की भी बात करें तो फ्लिपकार्ट पे भी सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं है। पर एक, एक ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि मैं एक्सिस बैंक का जो ये फ्लिपकार्ट वाला क्रेडिट कार्ड है इससे बेटर कंसीडर करता हूँ आईसीआईसीआई वाले आ, ये Amazon Pay credit card को, ठीक है। चलो अब इसके फीचर समझना शुरू करते हैं। पहला फीचर तो यही है कि भाई पाँच परसेंट का cashback मिलेगा सीधा सीधा अगर आप अमेजोन से कोई भी सामान खरीदते हो, लेकिन इसकी शर्त यह है कि आपके पास अमेजोन की प्राइम मेंबरशिप होनी चाहिए। अगर आपके पास अमेजोन की प्राइम मेंबरशिप नहीं है तो उस केस में फिर अमेजोन से अगर आप कोई भी सामान खरीदोगे ना तो आपको सिर्फ तीन परसेंट का ही cashback मिलेगा। अब ये अमेजोन प्राइम क्या भला है भाई, देखो आधे से ज़्यादा लोगों को पता होगा, लेकिन प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंस बना के रखना जिनको पता है, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जिनको नहीं पता, ठीक है। तो अब ये अमेजोन प्राइम क्या है? अमेजोन प्राइम एक तरह से जब हम मूवीज़ वूवीज़ देखते हैं, ओटीटी प्लेटफॉर्म है, तो एक तरह से वहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाता है कि ये मूवीज़ वूवीज़ देखो। और मूवीज़ की भी बात करें तो चाहे आप नेटफ्लिक्स ले लो, डिज्नी प्लस हॉटस्टार ले लो, कोई दूसरा ईरोज नाउ ले लो, कोई भी XY ज़ेड दूसरा ओटीटी प्लेटफॉर्म ले लो, उससे भी फार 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 बेटर ही अमेजोन प्राइम है। तो वैसे भी लोग भले ही क्रेडिट कार्ड है या नहीं है, वैसे भी लोग अमेजोन प्राइम की जो ये सब्सक्रिप्शन है ये लेते ही लेते हैं। अब ये जो अमेजोन प्राइम की सब्सक्रिप्शन है ये हमें मिलती है चौदह सौ निन्यानवे रुपये की साल भर के लिए, ठीक है। तो ये वाली जो मेंबरशिप है, अगर आप अमेजोन प्राइम मेंबर हो तभी आपको पाँच परसेंट का cashback मिलेगा अगर आप कोई भी सामान खरीदते हो अमेजोन पे जाकर के, ठीक है जी। अच्छा, ये अमेजोन प्राइम अगर आप मेंबरशिप खरीदते हो, एक तो आपको ये ओटीटी प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, ठीक है, जहां आप मूवीज वूवीज देख सकते हो। साथ ही अमेजोन से कोई भी सामान खरीद, ये मैंने ना चार स्क्रीनशॉट्स लिए हैं आपके लिए, ठीक है, ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। साथ ही अमेजोन प्राइम की अगर आपके पास मेंबरशिप है और इस क्रेडिट कार्ड से कोई भी सामान आप खरीदते हो तो इस केस में आपको आ, जो क्या बोलते हैं डिलीवरी चार्ज होते हैं, मान लो सामान मंगवाया उसके साथ जो डिलीवरी चार्जेस होते हैं वो जीरो हो जाते हैं, ठीक है जी। ऐसे ही ये यहाँ पे इतना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है कि पाँच परसेंट का आपको cashback मिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि अगर ये प्राइम मेंबरशिप नहीं है तो फिर तीन परसेंट का cashback आपको मिलेगा नॉन नॉन प्राइम मेंबर्स के लिए। बाकी वही है, प्राइम रीडिंग मिल जाएंगी, वो बुक्स वुक्स मिल जाएंगी आपको रीडिंग के लिए, और प्राइम म्यूजिक म्यूजिक जो है उसका एक्सेस मिल जाएगा। तो ये है बेसिकली ये पूरे चार स्क्रीनशॉट है, तो ये सारा का सारा ओवरऑल जो है हमारा अमेजोन प्राइम है, ठीक है। तो इसकी सब्सक्रिप्शन मुझे लेनी पड़ेगी जो कि है चौदह सौ निन्यानवे रुपये की, ठीक है। अब आपकी मर्जी, आप मंथली भी ले सकते हो, मंथली की जो फीस है वो है दो सौ निन्यानवे रुपये और एक महीने का ट्रायल है। बस आपके पास अमेजोन की सब्सक्रिप्शन होनी चाहिए, यानी आपके पास ये क्रेडिट कार्ड है प्लस अगर आपके पास अमेजोन की सब्सक्रिप्शन है तो आप मंगवाओ, कोई दिक्कत ही नहीं है। भले मतलब मान के चलो कि आपको या आपके पास अभी क्रेडिट कार्ड है, ठीक है, और आपको इस क्रेडिट कार्ड से जो है आ, क्या बोलते हैं, कोई भी सामान वामान मंगवाना है। लेकिन एक चीज़ याद रखना, किसी दूसरे बंदे की सब्सक्रिप्शन आप यूज़ नहीं कर सकते। जिस नाम से क्रेडिट कार्ड है ना, उसी नाम से ही सब्सक्रिप्शन का परचेज होना चाहिए, तभी आपको ये सारा का सारा जो है कैशबैक मिला करेगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ है कि ये ना थर्टी डेज़ का फ्री ट्रायल भी देता है, तो ये आप अपना ट्रायल संभाल के रखना, जिस भी नाम से आपने क्रेडिट कार्ड बनवाया है अपना उस नाम से जो है वो ट्रायल बचा के रखना, ताकि आप कम से कम तीस दिन के लिए तो पाँच परसेंट का कैशबैक ले सको, क्योंकि अगर मान लो कभी आपने शॉपिंग वॉपिंग करनी है तो, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। तो मतलब एक तरह से आप चौदह सौ निन्यानवे रुपये साल भर के खर्च करोगे तभी इस क्रेडिट कार्ड को लेने का मजा है कि भाई पाँच परसेंट का कैशबैक तो मिले। अच्छा, अब ये पाँच परसेंट का जो हमें कैशबैक मिल रहा है, इसकी भी टर्म एंड कंडीशन है। पहली टर्म एंड कंडीशन तो ये है कि जो भी आपने मान लो अमेजोन से मैंने लेट सपोज मोबाइल फ़ोन मंगवा लिया, ठीक है, मोबाइल फ़ोन की वैल्यू जो थी वो एक हज़ार रुपये थी, ठीक है, दस हज़ार मान लेते चलो, इसका पाँच परसेंट निकाल लो, पाँच सौ रुपये हो गया, ठीक है, ये मेरे को कैशबैक मिलना चाहिए। लेकिन अगर मान लो मैं इस जो मैंने परचेज किया है इसकी मैं अगर ईएमआई बनवा लेता हूँ ना, तो मेरे को कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा, पाँच परसेंट का एक परसेंट भी नहीं मिलेगा। अगर मान लीजिए मैं इसकी मान लो शुरू में तो मैंने कर दी डाउन पेमेंट, अब ठीक है क्रेडिट कार्ड से डाउन पेमेंट कर दी, फ़ोन भी मेरे पास आ गया, फ़ोन आने के बाद मैं बोलता हूँ कि अब मेरी जो ये पेमेंट है ना इसकी ईएमआई ही बना दो, तो उस केस में भी आपको कोई भी फिर कैशबैक नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर ईएमआई पहले बाद में जब मर्जी बनवाओ, अगर सामान की ईएमआई बनवा दी ना तो कोई कैशबैक नहीं मिलेगा, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद एक ना आपने देखा होगा कि एक तो होता है कि जैसे इंडिविजुअल जाता है amazon.in पे, ठीक है, तो वो जाता है कोई भी ट्रांजेक्शन करता है तो उसका लॉगिन हो जाता है, ठीक है। एक होता है amazon.in पे ही ना बिजनेस अकाउंट बनता है। बिजनेस अकाउंट में फ़ायदा ये होता है कि मान लो मोबाइल फ़ोन खरीदा, उस पर अठारह परसेंट जी एस टी लगी, तो वो बिजनेस वाले को ना वो जीएसटी माफ़ हो जाती है, इनपुट कॉस्ट मिल जाती है उसको जीएसटी की। तो अगर आपके पास बिजनेस अकाउंट है ना, तो उस केस में भी आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा, भले ही अमेजोन के इस क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कितनी मर्जी करते जाओ, कोई कैशबैक आपको नहीं मिलेगा, ठीक है जी। इसके अलावा ये मैंने आपको कंपैरिजन बताया था ना अभी आईसीआईसीआई का और एक्सिस बैंक फ्लिपकार्ट का। मैंने आपको बताया था कि मिंत्रा पे इन्होंने पाँच परसेंट से घटा के डेढ़ परसेंट कर दिया और फ्लिपकार्ट पे अभी भी पाँच परसेंट का ही कैशबैक मिलता है, लेकिन सिर्फ फ्लाइट और होटल बुकिंग पे आपको डेढ़ परसेंट का इन्होंने कैशबैक कर दिया। लेकिन अगर मैं आईसीआईसीआई बैंक के अमेजोन की बात करूँ ना क्रेडिट कार्ड की, तो इस केस में भले ही आप चाहे फ्लाइट की बुकिंग करो, भले ही आप चाहे होटल की बुकिंग करो, इस केस में अभी भी आपको पूरा का पूरा पाँच परसेंट का ही कैशबैक मिलेगा। यानी अगर जो लोग बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट ट्रैवलिंग करते हैं तो उनको फ्लाइट की भी जरूरत पड़ेगी, होटल की भी जरूरत पड़ेगी, तो उनके लिए एक्सिस फ्लिपकार्ट से फार बेटर है आईसीआईसीआई बैंक का Amazon credit card, ठीक है जी। अच्छा, अब Amazon credit card की आगे बात करें तो दो फीचर हमने देख लिए, एक तो पाँच परसेंट का कैशबैक और एक हमने देख लिया तीन परसेंट का कैशबैक। अच्छा, इसके अलावा ये बोलता है कि आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा अगर आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हो अमेजोन पे पे। अब ये अमेजोन पे क्या है, देखो अभी तक हमने क्या डिस्कस किया था, प्राइम। ये मैंने आपको प्राइम का स्क्रीनशॉट दिखाया था कि अमेजोन प्राइम की आपके पास सब्सक्रिप्शन होनी चाहिए।
ऐसे ही एक चीज़ होती है, जब आप अमेजोन की ऐप डाउनलोड करोगे ना, वहाँ सब कुछ आपको मिलेगा, ठीक है। ऐसे ही एक चीज़ होती है अमेजोन पे। अमेजोन पे एक तरह से ये लगा लो कि पेटीएम जैसे आप यूज़ करते हो वैसा ही है कि भाई किसी को पैसे भेजने हैं तो स्कैन कर दिया, यहाँ से पैसे वैसे भेज दिए, ठीक है। कोई बिल वुल पे करना है, सॉरी ये रहा इलेक्ट्रिसिटी बिल, मोबाइल बिल, ये सारे के सारे आप बिल पे कर सकते हो। अच्छा, किसी को गिफ्ट कार्ड भी भेज सकते हो। आजकल गिफ्ट कार्ड का बहुत ज़्यादा एक वो हो गया कि मान लो किसी का बर्थडे आया, आपने जो है यहाँ से गिफ्ट कार्ड जनरेट किया और जो है सामने वाले को मान लो दो हज़ार रुपये अपनी मर्जी से, चाहे दस रुपये का जनरेट कर लो चाहे दो हज़ार का कर लो, मान लो आपने दो हज़ार रुपये का किसी को गिफ्ट कार्ड जनरेट कर दिया, उस पर हैप्पी बर्थडे लिखा आ जाएगा, ठीक है। आपने उसको ये गिफ्ट कार्ड जनरेट हो जाएगा, ये सामने वाले को व्हाट्सएप पे आप सेंड कर दोगे, वो सामने वाला क्या करेगा, इसको रिडीम करेगा और जो बैलेंस होएगा वो सामने वाले के, यानी जिसको आपने भेजा है उसके अमेजोन के वॉलेट में जाकर के ऐड हो जाएगा। तो ये भी बहुत ज़्यादा चलता है। ये गिफ्ट कार्ड भी अगर आप किसी को भेजते हो ना, मान लो किसी का बर्थडे आपने दो हज़ार रुपये का गिफ्ट कार्ड उसको भेज दिया, तो उस केस में भी आपको दो परसेंट का cashback मिलेगा। यानी अमेजोन पे पे कोई भी ट्रांजेक्शन करने पर आपको दो परसेंट का cashback मिलेगा। अच्छा, एक चीज़ और, यहाँ अमेजोन पे पे ये जो फ्लाइट, ये फ्लाइट और होटल, ये जो है ना, ये हालांकि पार्ट है अमेजोन पे का, लेकिन इन पे दो परसेंट cashback नहीं मिलेगा, इन पे मिलेगा आपको पाँच परसेंट का ही cashback, ठीक है। ये साफ साफ लिखा हुआ है कि पाँच परसेंट का ही आपको cashback मिलेगा, ठीक है जी। अच्छा, ये हो गया हमारा तीसरा फीचर। और जो हमारा चौथा फीचर है वो ये बोलता है कि अब आप ये ये जो चीज़ें इसको छोड़ दो। अगर मान लो आप अमेजोन प्राइम मेंबर हो तो अमेजोन को छोड़ दो, ठीक है, अमेजोन को छोड़ दो। नॉन प्राइम मेंबर हो तब भी अमेजोन से ही cashback मिलेगा, यानी अमेजोन को छोड़ दो, अमेजोन पे को छोड़ दो। इसके अलावा अगर आप कहीं पर भी कोई भी सामान खरीदोगे तो आपको वन परसेंट का cashback मिलेगा। अब इस क्रेडिट कार्ड की एक और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि कोई कैपिंग नहीं है, भले ही आप एक करोड़ का सामान खरीद लो और अगर आप प्राइम मेंबर हो तो आपको पाँच परसेंट यानी पाँच लाख का cashback मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है दस हज़ार का ही cashback मिलेगा, पाँच हज़ार का ही मिलेगा, कोई भी अपर कैपिंग ही नहीं है। जितना मर्जी सामान मंगवाओ आपको cashback मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा डाइनिंग बेनिफिट्स, जैसे बैंक के टाई अप होते हैं तो वहाँ पे आपको पंद्रह परसेंट का cashback मिल जाएगा और वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज जो वेवर है वो आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से हमें मिल जाता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे हमारे फीचर्स थे। तो दो ही क्रेडिट कार्ड्स हैं सबसे शानदार, आईसीआईसीआई बैंक का एक Amazon credit card और दूसरा है एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड, ठीक है। अब यहाँ पे कंक्लूजन की अगर मैं बात करूं तो ऑब्वियस देखो फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड अपनी जगह बहुत अच्छा है, लेकिन ये जो आईसीआईसीआई का Amazon credit card है ना, ये मैं इससे बेटर कहूँगा। लेकिन एक चीज़ ये भी आ जाती है कि इसकी फ़ीस है पाँच सौ रुपये और इसकी फ़ीस मैं कहूँगा चौदह सौ निन्यानवे रुपये ही है। अगर चौदह सौ निन्यानवे रुपये ही मानो अगर आप इसका बेस्ट यूज़ करना चाहते हो तो, मतलब एक तरह से आपको मिल जाएगा लाइफ टाइम फ्री, ठीक है। लेकिन अगर जब तक आप अमेजोन की प्राइम मेंबरशिप नहीं खरीदोगे तब तक इस क्रेडिट कार्ड का मतलब एक बेस्ट जो बेनिफिट है ना वो आप नहीं उठा सकते। तो ये आपके सामने मैंने पूरी तस्वीर रख दी कि मतलब आप ताकि किसी भी चक्रों में ना पड़ो कि जी ये लाइफ टाइम फ्री है तो ये तो इससे बेटर हो ही गया। देखो फीस का भी फ़र्क है, ठीक है, और मतलब जब तक ये नहीं खरीदोगे तब तक फिर जो है मतलब बेस्ट यूज़ आप नहीं कर पाओगे। तो बाकी आपके सामने सब कुछ है, अगर स्टिल आपका कुछ भी डाउट है तो नीचे कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। अभी के लिए this is the end of the video, thanks for listening and thank you all.